हेलो एवरीवन, दृष्टि के टीचिंग एग्जाम यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। मैं हूं गीतांजलि शुक्ला। जैसा कि आप सभी जानते हैं, हम यहाँ Geography विषय के सीटेट के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पर डिस्कशन कर रहे हैं, यानी विगत वर्षों में भूगोल विषय से सीटेट के एग्जामिनेशन में central teacher eligibility test examination में जो प्रश्न पूछे गए हैं उन प्रश्नों पर हम यहाँ चर्चा कर रहे हैं। इसका मकसद बेसिकली उन सभी कंसेप्ट को समझना है और उन चीज़ों के बारे में जानना है या प्रश्नों की उन प्रवृत्तियों को समझना है जो सीटेट के एग्जामिनेशन में पिछले ईयर्स में या विगत वर्षों में पूछे गए हैं। ठीक है, तो आइए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात, Geography सीटेट में कहां पर आएगा, तो ध्यान रखिएगा यह सामाजिक विज्ञान खंड के अंतर्गत आएगा। जो प्रश्न पत्र दो है कक्षा छह से कक्षा आठ के लिए, उसमें भूगोल विषय आ जाता है। किसके भीतर? सामाजिक विज्ञान के भीतर। ठीक है, आइए भूगोल विषय से विगत वर्षों में पूछे गए प्रश्नों को देखते हैं। पहला प्रश्न है, महासागरीय सतह पर जल की गति के बारे में निम्नलिखित को सुमेलित कर सही विकल्प का चयन कीजिए। आपको इसे सुमेलित भी करना है और फिर उसके बाद कूट के आधार पर सही विकल्प का चयन भी करना है। ठीक है, सबसे पहले देखते हैं हमारे सामने सूची ए बी सी डी और एक दो तीन चार के रूप में दी हुई है। सूची एक है और फिर सामने इसके सूची दो है। इन दोनों को पढ़ना है, समझना है, जो सही जवाब है उसके साथ सुमेलित करना है। ठीक है, देखते हैं क्या है। ए है ठंडी महासागरीय धाराएं, बी है ज्वार भाटा, सी है तरंगे और डी गर्म महासागरीय धाराएं। जिसमें ठंडी महासागरीय धाराओं के सामने है महासागरीय सतह पर एकांतर नियम से जल का उठना एवं गिरना। ज्वार भाटा के सामने है दिन में दो बार नियम से महासागरीय जल का उठना एवं गिरना। इसके बाद तरंगे हैं जिसके सामने है भूमध्य रेखा के निकट उत्पन्न ये होती हैं। और गर्म महासागरीय धाराओं के सामने है ध्रुवों से उष्णकटिबंधीय अक्षांशों की ओर प्रवाहित होती हैं। देखिए, जब भी महासागरीय धाराओं के बारे में, महासागरीय जलधाराओं के बारे में, ज्वार भाटा के बारे में कोई प्रश्न पूछा जाता है, तरंगों के बारे में कोई प्रश्न पूछा जाता है, तो एक इंपॉर्टेंट बात, सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि जब भी महासागरीय धाराएं पूछा जाए तो ये दो प्रकार से गति करती हैं, एक तो क्षैतिज और दूसरा ऊर्ध्वाधर। महासागरीय जो जल है, महासागरीय जल धाराओं और तरंगों के रूप में क्षैतिज गति करता है और महासागरीय जल ज्वार भाटा के रूप में ऊर्ध्वाधर गति करता है। कैसे? जब <clears throat> तरंगे क्या है? तरंगे दरअसल ऊर्जा है। वायु से ऊर्जा लेकर जब महासागरीय धाराएं एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरित होती हैं, ध्यान रखिएगा धाराओं के रूप में यहाँ स्थानांतरण हो रहा है, लेकिन जल में ध्यान रखें क्या कि जल में गति तो हो रही है लेकिन जल एक स्थान से दूसरे स्थान तक बहकर नहीं जा रहा। मतलब ऐसा नहीं है कि एक स्थान पर जल है और बहकर दूसरी जगह पर चला गया। दरअसल इसमें गति हो रही है, बस जल में किस तरीके से गति हो रही है, ऊर्जा का प्रवाह हो रहा है, यही तरंगे हैं। ठीक है, लेकिन ज्वार भाटा क्या है? ज्वार भाटा में एक विशाल जलराशि क्या होती है, एक ऊंचाई की तरफ बढ़ती है और जो तट है वहां पर अपनी अधिकतम ऊंचाई पर पहुंचकर फिर वापस भी आती है, तट से दूर भी जाती है। यही घटना ज्वार और भाटा कहलाती है। ठीक है, अब पूछा जाएगा कि जो ज्वार भाटा है या महासागरीय धाराएं हैं, सबसे इंपॉर्टेंट बात कि महासागरीय धाराएं कितने प्रकार की होती हैं। महासागरीय धाराएं दो प्रकार की होती हैं तापमान के आधार पर, कौन सी? ठंडी और गर्म जलधाराएं। ठंडी जलधारा का मतलब कौन सी जलधारा, तो ध्यान रखिएगा, मान लीजिए यह पृथ्वी है, ठीक, और यह विषुवत रेखा है शून्य डिग्री अक्षांश। जैसे ही आप निम्न अक्षांश से यानी शून्य डिग्री अक्षांश से ध्रुवों की ओर जाएंगे तो तापमान में विविधता देखने को मिलती है, है ना। उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में जहां तापमान ज्यादा है वहीं ध्रुवों पर एकदम कम है। ऐसे में जो जलधारा या जो महासागरीय धारा निम्न अक्षांश से उच्च अक्षांशों की ओर बहती हैं वे गर्म जलधारा कहलाती हैं। <clears throat> वे गर्म जलधारा कहलाती हैं। और वे जलधाराएं जो ध्रुवों से उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों की ओर बहती हैं वे ठंडी जलधाराएं कहलाती हैं। और जिस स्थान पर ये दोनों जलधाराएं मिलती हैं यहाँ पर मछली उत्पादन या मत्स्यन सबसे अधिक होता है और ये इनके लिए अनुकूल स्थितियां हैं। ठीक है, इस बात को आपको ध्यान रखना है। अब आइए बढ़ते हैं और हम हमारे प्रश्न को समझने की कोशिश करते हैं। प्रश्न में पहला क्या है? ठंडी महासागरीय धाराएं। ठंडी महासागरीय धाराओं के बारे में अभी हमने क्या देखा कि ये जलधाराएं ध्रुवों से कहाँ की ओर आती हैं? उष्णकटिबंधीय अक्षांशों की ओर प्रवाहित करती हैं। देखिए कहाँ पर है ठंडी महासागरीय धाराएं, यानी ध्रुवों से उष्णकटिबंधीय अक्षांशों की ओर प्रवाहित होती है। तो इसका सही सुमेलन क्या होगा? फोर। ठीक, फिर ज्वार भाटा। तो ज्वार भाटा क्या है? ज्वार भाटा में जो समुद्री जल है, महासागरीय जल है, वह दिन में दो बार क्या होता है, बहुत तेजी से ऊपर उठकर तट के पास जाता है और फिर वहां से तट तट से दूर नीचे की ओर आती हैं ये अवस्थाएं। ध्यान रखिएगा किसकी अवस्था है ये? महासागरीय जलधाराओं की। तो ध्यान रखें कहां पर है, दिन में दो बार नियम से महासागरीय जल का उठना एवं गिरना, यानी यहां सुमेलन दो। ठीक है, तरंगे, तरंगे क्या है? तरंगे मतलब महासागरीय सतह पर नियम से जल एक ओर से दूसरी ओर गति कर रहा है, इसमें भी जो तरंगे हैं वो उठती हैं, गिरती हैं, उठती हैं और गिरती हैं। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा जहां भी आपको देखने को मिलेगा क्या, महासागरीय सतह पर एकांतर नियम से जल का उठना एवं गिरना। ठीक है, और अगली बार गर्म महासागरीय धाराएं, मतलब गर्म महासागरीय धाराओं का मतलब है भूमध्य रेखा से, भूमध्य रेखा की ये निकट उत्पन्न होती हैं, कहाँ की ओर प्रवाहित होती हैं? ध्यान रखें ध्रुवों की ओर। ठीक है, ये गर्म जलधाराएं हैं, जैसे जैसे आगे की ओर बढ़ती हैं आगे के तापमान को भी क्या करती हैं, बढ़ाती जाती हैं, है ना। और जो ठंडी धाराएं जैसे ही नीचे की ओर उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों की ओर आती हैं तो यहाँ के तापमान को क्या करती जाती हैं, ठंडा करती जाती हैं। ठीक है, अब इस तरीके से हम सुमेलन देख लेते हैं ठंडी महासागरीय धाराओं में। नंबर फोर, ज्वार भाटा में नंबर टू, तरंगों में नंबर वन और महासागरीय धाराएं यानी नंबर थ्री। ठीक है, फोर टू वन थ्री इस प्रश्न का सही जवाब है। Four two one three, option D, four two one three, option D इस प्रश्न का क्या है, सही जवाब है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। <clears throat> अगला प्रश्न है, गल्फ स्ट्रीम गर्म जलधाराएं हैं, अतः इनमें चलने की प्रवृत्ति खालिस्तान है। ऑप्शन है A B C D. Option A है भूमध्य रेखा की ओर, ऑप्शन बी है ध्रुवों की ओर, ऑप्शन सी है ना भूमध्य रेखा की ओर ना ध्रुवों की ओर, और ऑप्शन डी है कुछ निश्चित नहीं है। CTET 2021 में इस प्रश्न को पूछा गया था। देखिए, जब बात की जाएगी, क्या लिखा है इसमें, गल्फ स्ट्रीम गर्म जलधाराएं, और जब भी हम बात करेंगे किसके बारे में, गर्म जलधाराओं के बारे में, यानी ये निम्न अक्षांश से या उष्णकटिबंधीय क्षेत्र से कहाँ की ओर प्रवाहित होती हैं, ध्रुवों की ओर प्रवाहित होती हैं। ठीक है, कौन सी जलधाराएं, ये है गर्म जलधाराएं। तो गर्म जलधाराएं ध्रुवों, यहाँ से उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों से कहाँ की ओर जा रही हैं, ध्रुवों की ओर। देखते हैं प्रश्न में ध्रुवों की ओर कहाँ पर है, ऑप्शन बी ध्रुवों की ओर है, तो ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही जवाब होगा। गल्फ स्ट्रीम गर्म जलधाराएं हैं जो इनमें चलने की प्रवृत्ति कहाँ की ओर होती है, उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों से निम्न अक्षांशों से कहाँ की ओर, ध्रुवों की ओर। ठीक है, आइए एक बार इसे हम इमेज में देख भी लेते हैं। देखिए ये है एक पूरा वर्ल्ड मैप में जो भी जलधाराएं हैं उनका संचालन, और इसमें आप देखिएगा, इसमें इंपॉर्टेंट बात है, ये आपको ध्यान रखना है कि जो ये तो है विषुवत रेखा, क्या शून्य डिग्री अक्षांश। अब विषुवत रेखा से जो जलधाराएं जा रही हैं, जैसे ये गल्फ स्ट्रीम, ये कौन सी है, ये गर्म जलधारा है। लैब्राडोर, ये कौन सी है, ये ठंडी जलधारा है, ध्यान रखिएगा। ठीक है, चलें आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न को देख लेते हैं, अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। <clears throat> अगला प्रश्न है, महासागरीय धाराओं के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आपके पास कथन क्या है, जिस स्थान पर गर्म तथा ठंडी जलधाराएं मिलती हैं वह स्थान विश्व भर में सर्वोत्तम मत्स्यन क्षेत्र माना जाता है। दूसरा कथन है, जहां गर्म व ठंडी जलधाराएं मिलती हैं उस स्थान पर नौ संचालन में बाधा उत्पन्न होती है। उचित विकल्प चुनिए। ऑप्शन ए है एक सही है तथा दो गलत है, ऑप्शन बी है एक गलत है तथा दो सही है, ऑप्शन सी है एक तथा दोनों सही है, ऑप्शन डी है एक तथा दोनों गलत है। CTET 2021 में इस प्रश्न को पूछा गया था। देखिए, गर्म और ठंडी जलधाराओं के संदर्भ में एक इंपॉर्टेंट बात है, यानी महासागरीय धाराओं के संदर्भ में एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि जिस स्थान पर भी गर्म और ठंडी जलधाराएं मिलती हैं वह क्षेत्र मत्स्यन के उत्पादन के लिहाज से इंपॉर्टेंट होता है, और यह भी इंपॉर्टेंट है कि उस क्षेत्र की जैव विविधता भी अच्छी मानी जाती है। तो यहाँ पर पहला कथन क्या है, बिल्कुल सही है, जिस स्थान पर गर्म ठंडी जलधाराएं मिलती हैं वह स्थान विश्व भर में सर्वोत्तम मत्स्य क्षेत्र वाला होता है। और ये क्षेत्र कहाँ है, तो ध्यान रखें जो उत्तरी अमेरिका वाला क्षेत्र है उसका पूर्वी तट, यानी नॉर्थ अमेरिका का पूर्वी या ईस्टर्न तट, ठीक है, वह किस क्षेत्र के लिए फेमस है? मत्स्यन के लिए, इस वाले रीजन के लिए फेमस है, जिसमें हमने इमेज में भी देखा था गल्फ स्ट्रीम जलधारा और लैब्राडोर जलधारा, जो कि एक गर्म और ठंडी जलधारा आपस में मिलती है। कहाँ पर मिलती है उसमें भी हमने देखा कि वह अमेरिका का, देखिए यह उत्तरी अमेरिका है, उत्तरी अमेरिका का पूर्वी तट है यह, यहाँ पर लैब्राडोर जो कि एक ठंडी जलधारा है और गल्फ स्ट्रीम जो कि एक गर्म जलधारा यहाँ मिलती है। इस वजह से यह रीजन मत्स्यन के लिहाज से बहुत ही रिच क्षेत्र माना जाता है, फिशरीज के लिहाज से बहुत ही रिच एरिया है, ठीक है। दूसरा कथन है, जहां गर्म और ठंडी जलधाराएं मिलती हैं उस स्थान पर नौ संचालन में बाधा उत्पन्न होती है। यह कथन बिल्कुल सही है, ठीक है, कि जहां पर ये दोनों जलधाराएं मिलती हैं वह क्षेत्र नौ संचालन के लिहाज से सुगम नहीं है, ठीक है। तो इस तरीके से इस प्रश्न की यदि हम बात करें, यह कथन हमारा क्या है, सही है, ध्यान रखिएगा दोनों ही कथन सही है। इस लिहाज से प्रश्न इसका जो ऑप्शन सी है, एक और दो दोनों कथन सही है, इस प्रश्न का सही जवाब है। चलिए आगे बढ़ते हैं, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सही कथन समुद्र के ऊपर तापमान में कम भिन्नता को समझाता समझाते हैं या हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा प्रश्न में है समुद्र के ऊपर कम तापमान <clears throat> तापमान में कम भिन्नता को, समुद्र के ऊपर जो भी तापमान या टेम्परेचर है उसमें डिफरेंस कम है, इस चीज को निम्नलिखित में से किन कथनों के द्वारा समझाया जाता है, देखते हैं। कथन है समुद्री धाराओं की उपस्थिति तापमान को स्थिर बनाए रखती है, ऑप्शन दो है या कथन दो है। अधिकतर समुद्री ध्रुवों के आसपास पाए जाते हैं। तीसरा है समुद्र का पानी धीरे धीरे गर्म और धीरे धीरे ठंडा होता है, ऑप्शन फोर है, यहाँ पर कथन फोर है। उच्च वायुदाब की उपस्थिति तापमान में कम भिन्नता में योगदान देती है। उचित विकल्प चुनना है, ए बी सी डी चार ऑप्शन है, जिसमें विकल्प क्रमशः केवल एक सही है, केवल दो सही है, केवल तीन सही है, दोनों तीन और चार सही है पूछा गया है, ठीक है। यह प्रश्न सीटेट 2021 में पूछा गया था, ध्यान रखें। तो देखिए महासागरीय धाराओं के बारे में समझने के लिए महासागरीय जलधाराओं का प्रवाह, कौन से क्षेत्र में कौन कौन सी जल जलधाराएं पाई जाती हैं पूरे भारत में, इसके साथ साथ पूरे विश्व में जो जल का वितरण है ये भी आपको ठीक से पता होना चाहिए। इसके लिए जरूरी है कि आप एटलस को रोज देखें, एटलस को लगातार देखने से आपको चीजें रिमाइंड रहेंगी और याद रहेंगी, ठीक है। इंपॉर्टेंट बात देखते हैं पहले कथन की ओर। पहला कथन है समुद्री धाराओं की उपस्थिति तापमान को स्थिर बनाए रखती है। यह कथन गलत है, क्योंकि समुद्री धाराएं तापमान को स्थिर बनाए रखने में कहीं भी सहायक नहीं है। हमने अभी क्या देखा कि अगर गर्म जलधारा है आगे की ओर बढ़ती है तो आज आसपास के तापमान को भी गर्म करती जाती है। ठंडी जलधारा है वह यदि उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों की ओर आती है तो आसपास के तापमान को कम करती जाती है। यानी कहीं ना कहीं जो महासागरीय जलधाराएं हैं वे तापमान को, तापमान की जो स्थिति है, उपस्थिति है, उसे प्रभावित करती है, उसे स्थिर नहीं करती। तो यहाँ पर पहला कथन क्या हो जाएगा? गलत। ठीक है, दूसरा, अधिकतर समुद्री, अधिकतर जो समुद्र है वो ध्रुवों के पास पाए जाते हैं। देखिए अधिकतर समुद्र ध्रुवों के पास नहीं पाए जाते हैं। क्यों? क्योंकि आपने देखा हिंद महासागर का जो क्षेत्र है इंडिया के जस्ट नीचे, वह ध्रुवों पर तो नहीं है। इसके अलावा अटलांटिक महासागर की बात करें, ऐसा आकार से आपने देखा होगा, वह उसका आधा हिस्सा ऊपर की ओर आधा हिस्सा नीचे की ओर है और विषुवतीय रेखा से भी होकर गुजर रहा है। तो यहाँ दूसरा कथन भी क्या है? गलत है। और ऐसा ही प्रशांत महासागर की लोकेशन भी आप देखिएगा कहाँ पर एटलस में, वह भी कहाँ पर ध्रुवों के पास ही नहीं है। तो ध्यान रखिएगा अधिकतर जो समुद्र हैं वह ध्रुवों के आसपास नहीं पाए जाते। यहाँ पर लिखा है पाए जाते, इसलिए दूसरा कथन गलत हो जाएगा। तीसरा, समुद्र का पानी धीरे धीरे गर्म और धीरे धीरे ठंडा होता है, यह कथन बिल्कुल सही है। दरअसल यह बात बिल्कुल सही है कि समुद्र का पानी धीरे धीरे गर्म और धीरे धीरे ठंडा होता है। ऑप्शन डी है, उच्च वायुदाब की उपस्थिति तापमान में कम भिन्नता में योगदान देती है। दरअसल यह कथन भी गलत है। दरअसल क्या, क्यों, इसमें क्या कहा जा रहा है? उच्च वायुदाब की उपस्थिति तापमान में कम भिन्नता में योगदान देती है, जबकि वायुदाब की उपस्थिति, चाहे उच्च वायुदाब है निम्न वायुदाब है, यह तापमान की भिन्नता में योगदान देती है। तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा, कम भिन्नता में योगदान क्या है, नहीं देती, इस बात को ध्यान रखिएगा। इस वजह से ये जो चौथा कथन है ये क्या हो जाएगा, गलत। ठीक है, अब यहाँ पर प्रश्न आ, का सही जवाब बताना है, तो केवल तीन ही कथन सही है, इस वजह से इस प्रश्न के सही जवाब की बात करें तो ऑप्शन सी केवल तीन सही है, यह इस प्रश्न का सही जवाब होगा। ठीक है, ऑप्शन सी सही विकल्प है इस प्रश्न का। ठीक, तो इस तरीके से हमने कुछ और प्रश्नों को हल करने की कोशिश की। मिलते हैं अगले प्रश्न में, आ, अगले सेशन में कुछ खास प्रश्नों के साथ। तब तक आप पढ़ते रहें, रिवीजन करते रहें। शुक्रिया।